Hello friends, welcome to my channel Silicon Edge. मेरा नाम सुखविंदर है एंड मैं आपके सामने आज अगेन एक लैपटॉप का रिव्यू लेके आया हूँ और ये लैपटॉप एक gaming laptop है। तो मैं बात कर रहा हूँ तो एमएसआई की तरफ से आने वाले इस gaming laptop के बारे में जिसका मॉडल है जी एफ सेवेंटी फाइव और अगर इसका एग्जैक्ट पार्ट नंबर की बात करूँ तो ये है ten S C X R hyphen six double five I N. तो ये जो एग्जैक्ट पार्ट नंबर है इससे स्पेसिफिकेशंस का फर्क पड़ता है। बाकी जो प्रोडक्ट मॉडल है जी एफ सेवेंटी फाइव थिन, ये सिमिलर होता है डिजाइन के हिसाब से। ये लैपटॉप इन्होंने लॉन्च किया around sixty two thousand nine hundred ninety nine rupees का। इस प्राइस में इस लैपटॉप में ऐसे क्या फीचर्स हैं, ये कैसा है, परफॉर्मेंस कैसा है, सब मैं आपको बता दूंगा। आपको मैं gaming टेस्ट भी दिखा दूंगा, बेंचमार्क्स भी दिखा दूंगा, बैटरी टेस्ट भी दिखा दूंगा, सब कुछ दिखा दूंगा। आप डायरेक्टली वहां मत पहुंच जाइएगा। अगर आप मेरे चैनल पे आए हो तो प्लीज कंटिन्यू रखिएगा वीडियो, इससे मुझे सपोर्ट मिलती है। चलिए जल्दी से कंटिन्यू करते हैं और अगर आपने मेरे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज सब्सक्राइब करें। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं बिल्ड क्वालिटी की कि कैसी है इसकी बिल्ड। तो देखिए, एज अ gaming laptop मैंने काफी लैपटॉप पहले टेस्ट किए हैं, एसर का टेस्ट किया, आसूस के टेस्ट किए हैं। मैंने देखा कि मोस्ट कंपनीज प्लास्टिक यूज करती हैं, मीन्स बॉडी हो गया, डिस्प्ले का टॉप हो गया, सब प्लास्टिक रहता है। एमएसआई लेकिन उनसे अलग है। एमएसआई ने क्या किया है, जो ये बेस का टॉप है, मीन्स ये जो एरिया है ये मेटल है, डिस्प्ले का टॉप जो है पीछे वाला एरिया ये मेटल है, बाकी नीचे की प्लास्टिक बॉडी है। तो इन्होंने एक अच्छी बिल्ड बनाई है, मीन्स मेटल भी यूज किया है जो कि एक अच्छी चीज होती है। ये सिर्फ 2.2 केजीज का है, तो आप समझ सकते हो कि बहुत लाइट वेट लैपटॉप है। इतना लाइट वेट है कि मैं एक हाथ से आराम से उठा पा रहा हूँ। साइज के हिसाब से आप देखो तो इतना बड़ा लैपटॉप है लेकिन स्टिल काफी पोर्टेबल टाइप का है, मीन्स आप आराम से इसे लेके इधर उधर घूम सकते हो। अगर बात करते हैं स्टडीनेस की, तो अगर आप एक हाथ से भी इसे लेके घूमते हो, जैसे मैं भाई एक हाथ से इसको उठा के थोड़ा शेक कर रहा हूँ, तो मैं देख रहा हूँ कि नीचे की प्लास्टिक जो हल्की से फ्लेक्स कर रही है, लेकिन इसके अलावा बहुत मजबूती है। इसका मेटल पार्ट बहुत अच्छा है, काफी मजबूत है। तो अगर बात करते हैं लुक्स की, तो इन्होंने मेटल के ऊपर भी एक स्ट्रैप्स सा डिजाइन बनाया है, मीन्स ये प्लेन नहीं है। तो अगर आप डिस्प्ले का टॉप देखोगे तो ये भी पूरा मेटल है। तो आपको ये एमएसआई का लोगो दिख रहा है, इसकी ब्रांडिंग है ड्रैगन लोगो। ये लोगो ग्लो नहीं करता, ये चीज ध्यान रखिएगा, ग्लो नहीं करेगा ये। यहाँ भी आप देख रहे होंगे तो स्ट्राइप्स बनी हुई है, लंबी लंबी स्ट्राइप्स हैं इस पे। इन्होंने प्राइस भी अच्छा रखा है और साथ साथ इन्होंने बिल्ड क्वालिटी भी अच्छी दी है एमएसआई। तो यहाँ पर बहुत बढ़िया काम किया है एमएसआई ने in comparison to other company. अब अगर बात करते हैं हम एक्सपेंशन पोर्ट्स या फिर आईओ पोर्ट्स की, तो राइट साइड आपको सबसे पहले यहाँ मिलता है एक R J forty five port. ये जो पोर्ट है ये वन जी बी पी एस की भी स्पीड सपोर्ट करता है, तो बहुत अच्छी बात है। इसके बाद आपको यहाँ पर एक यूएसबी टाइप सी पोर्ट मिलता है और ये जो टाइप सी पोर्ट है यूएसबी 3.2 जनरेशन 1 का पोर्ट है। मींस यहाँ आपको कोई भी डिस्प्ले आउट का सपोर्ट नहीं मिल रहा है, ये सिर्फ सुपर स्पीड पोर्ट है जिसकी स्पीड है 5 जीबीपीएस। अब आपको यहाँ पर एक फुल साइज यूएसबी पोर्ट मिलता है जो कि अगेन यूएसबी 3.2 जनरेशन 1 का पोर्ट है जिसकी अगेन स्पीड है 5 जीबीपीएस। अब आपको यहाँ पर एक अलग चीज दिख रही होगी, यहाँ पर आपको दो three point five M M ports दिख रहे होंगे। एमएसआई नॉर्मली अलग अलग पोर्ट्स देता है माइक और हेडफोन्स के लिए, बट इसका एक ड्रॉबैक ये होता है कि आप अगर हेडसेट यूज करते हो जिसपे माइक और ईयरफोन्स इनबिल्ट होते हैं, उसके लिए आपको एक स्प्लिटर खरीदना पड़ेगा, वो इस पे काम नहीं करेगा। इसके बाद आपको यहाँ पर एक कैनिस्टर लॉक मिलता है जो कि आप ऑफिस एनवायरनमेंट में या फिर कहीं ऐसी जगह में से लॉक कर सकते हो। अगर लेफ्ट साइड की बात करें तो सबसे पहले आपको यहाँ मिलता है डीसी इन पोर्ट। अब ये जो पोर्ट है ये सपोर्ट करता है 150 वाट्स का पावर अडेप्टर। इसके बाद आपको यहाँ मिलता है HDMI port. ये जो HDMI port ये मैक्स रिजोल्यूशन सपोर्ट करता है 4K और आप, आपको रिफ्रेश रेट जो ये सपोर्ट करता है वो है 30 हर्ट्ज। अगर आप फुल HD use करोगे तो आप 75 और 120 हर्ट्ज के मॉनिटर्स यूज कर सकते हो। इसके बाद आपको अगेन ये दो यूएसबी पोर्ट्स मिलते हैं जो कि फुल साइज यूएसबी पोर्ट्स हैं और अगेन यूएसबी 3.2 जनरेशन 1 के पोर्ट्स हैं। मींस आपको यहाँ भी 5 जीबीपीएस की ही स्पीड मिलती है। इसके अलावा आपको और कोई पोर्ट्स नहीं मिलते हैं। अब बात कर लेते हैं स्पेसिफिकेशंस की। तो ये जो मॉडल आता है ये आता है इंटेल के 10th generation processor के साथ। तो आप बोलोगे यार 10th generation processor काफी पुराना हो गया है, आप उसका रिव्यू अब कर रहे हो, क्या मतलब है? बट आपकी एक चीज समझनी है, इसका मॉडल है 10500H। नॉर्मली आप जो 10th generation के प्रोसेसर देखते थे पहले, जिसका मॉडल होता था 10300H, उसमें 4 कोर्स थी और 8 थ्रेड्स थी। इस पे इन्होंने क्या किया है, 6 कोर्स दे दिए हैं और आपको हाइपर थ्रेडिंग दी है तो आपको टोटल 12 थ्रेड्स मिलती हैं। परफॉर्मेंस की बात करूं तो बहुत बढ़िया परफॉर्मेंस है। इसकी बेस स्पीड है 2.5 गीगाहर्ट्ज और ये बूस्ट में चलता है 4.5 गीगाहर्ट्ज पे। इस प्रोसेसर की पावर रेटिंग है 45 वाट्स और बूस्ट में ये 60 वाट्स तक चले जाता है आराम से। तो मैंने नोटिस किया ये इवन इलेवेंथ जनरेशन के प्रोसेसर से भी फास्ट है। अगर आप इंटेल के 11300H से कंपेयर करते हो तो उससे फास्ट है ये। 11400H से कम है इसकी स्पीड। AMD से कंपेयर करें तो ये कहीं ना कहीं Ryzen 5 4600H के आसपास आ जाता है स्पीड पे। तो इंटेल ने ये बहुत अच्छा प्रोसेसर बनाया है फॉर gaming laptop, बहुत अच्छा काम करता है ये। इसके बाद अगर बात करते हैं मेमोरी की, तो इस लैपटॉप में जो मेमोरी आती है आउट ऑफ the box वो है आठ जीबी की स्टिक आपको मिलती है, जो कि फ्रीक्वेंसी सपोर्ट करता है 2933 मेगाहर्ट्ज और ये DDR4 RAM है। और अच्छी बात यह है कि MSI ने इस पे दो स्लॉट्स दिए हैं और ये मैक्सिमम 64 जीबी तक की भी मेमोरी सपोर्ट करता है। तो राइट now ये सिंगल चैनल पे चल रहा है। अगर आप अपग्रेड करते हो, सेकंड स्लॉट भी यूज करोगे तो ये डुअल चैनल हो जाएगा। उस केस में आपको काफी बूस्ट मिलेगा परफॉर्मेंस पे। तो इस पे आपको डेडिकेटेड ग्राफिक्स कार्ड भी मिलता है, प्लस इसका इंटरनल जीपीयू भी है। इस पे आपको इंटेल की यूएचडी ग्राफिक्स मिलती है जो कि 24 एग्जीक्यूशन यूनिट्स के साथ आता है। तो वो बहुत ही नॉर्मल काम के लिए दिया गया है, मीन्स जो विंडो वाला काम है, आप ब्राउजिंग कर रहे हो, वीडियोस देख रहे हो, उस पर वो काम आ जाएगा। और जो आप इसके साथ मॉनिटर अटैच करोगे, मीन्स HDMI port पे आप जो मॉनिटर अटैच करोगे वो इसके इंटरनल जीपीयू से ही जाएगा। और इसका जो ये डिस्प्ले है वो भी इसके इंटरनल जीपीयू से ही कनेक्टेड है। और इस पे आपको डेडिकेटेड ग्राफिक्स मिलती है जो कि है एनवीडिया की GeForce GTX 1650 graphics, जो कि आती है चार GB G D D R six V RAM के साथ। अब मैंने जो चीज देखी है वो जो ग्राफिक्स है उसका परफॉर्मेंस इस लैपटॉप में बाकी लैपटॉप के मुकाबले थोड़ा बेटर था। बात करते हैं स्टोरेज की, तो ये जो मॉडल मेरे पास आया है ये आता है 512 जीबी की NVMe SSD के साथ। इसमें जो SSD लगी वो, वो है किंगस्टन की SSD। और मैंने जो चीज देखी है कि इसकी रीड राइट स्पीड तो अच्छी थी, बट मुझे कहीं ना कहीं स्टेबिलिटी इश्यूज लगे। मीन्स कभी वो 2000 MB पर सेकंड की स्पीड दिखा रहा था, कभी 250 MB पर सेकंड की स्पीड पे आ जा रहा था। ये कहीं ना कहीं उस SSD का मुझे इश्यू लग रहा था। साथ साथ आपको इस पे एक साटा पोर्ट भी मिलता है जिसपे आप 2.5 इंच की इधर हार्ड डिस्क या SSD लगा सकते हो। आपको इस पे कोई एक्स्ट्रा M2 slot नहीं मिलता, ये चीज ध्यान रखिएगा। मैंने काफी वीडियोस देखे थे ऑनलाइन, उस पर उन्होंने जो मॉडल दिखा है वो सीरीज तो सेम है बट वो हाई कॉन्फ़िगरेशन के साथ है, इसलिए उस पर दो एसएसडी स्लॉट्स हैं। अगर बात करते हैं हम टच पैड की, तो इस पे आपको फुल एरिया टच पैड मिलता है और इसके जो टच पैड है ये प्रिसिशन सपोर्ट करता है, मीन्स आपको गेस्चर सपोर्ट भी मिलता है। स्मूथ है टच पैड, बट मुझे इसका टच पैड थोड़ा छोटा लगा। इनके पास काफी एरिया था तो इनको इनका टच पैड थोड़ा सा बड़ा देना चाहिए था। कीबोर्ड को थोड़ा ऊपर मूव कर सकते थे और यहाँ पर नीचे टच पैड का एरिया बढ़ा सकते थे। ये कहीं ना कहीं बहुत लोगों को छोटा लगने वाला है टच पैड। बात करते हैं कीबोर्ड की, तो कीबोर्ड इसका आप देख रहे होंगे कि फुल साइज कीबोर्ड है और इस पे आपको बैकलाइट मिलता है और इस पे सिर्फ सिंगल बैकलाइट मिलती है, मीन्स एक ही कलर की लाइट है इस पे, रेड कलर की लाइट है। और ये तीन लेवल्स में आप कॉन्फ़िगर कर सकते हो, लो, मीडियम, हाई। तो ये चीज अच्छी है। कीबोर्ड इसका काफी अच्छा है, काफी अच्छी फीलिंग आती है। आप टाइपिंग करते हो, लॉन्ग आवर्स के लिए भी यूज करोगे, काफी टाइपिंग करोगे तो भी आपको कंप्लेंट्स नहीं मिलने वाली हैं। आप gaming वगैरह भी करोगे तो इश्यूज नहीं आएंगे। एक ड्रॉबैक इस कीबोर्ड का ये था कि मैंने देखा इसकी जो बैकलाइट है इसका कहीं भी टाइम आउट वैल्यू सेट करने का ऑप्शन नहीं था, ना ही बायोस में ना ही इसके ड्रैगन सेंटर में। तो ये आइदर चलते ही रहेंगी या तो आपको मैनुअली ऑफ करना पड़ेगा, ये ऑटोमेटिक ऑफ नहीं होती है। इसके बाद आ जाते हैं, बात करते हैं वेब कैमरा की। तो इस पे जो वेब कैमरा मिलता है वो सेवन ट्वेंटी पी कैमरा है और मैंने जो चीज नोटिस की इसका कैमरा अच्छा काम करता है और साथ साथ इस पे आपको डुअल माइक्स मिलते हैं जो कि नॉइस कैंसलेशन भी सपोर्ट करते हैं, क्योंकि इस, इस पे जो नाइमिक की ऑडियो टेक्नोलॉजी दी गई है उससे आप अच्छा खासा नॉइस कैंसलेशन यूज कर सकते हो। तो बहुत अच्छा काम करता है इसका माइक। तो आप कैमरा टेस्ट देख लो, आपको आइडिया हो जाए कैमरा कैसे काम करता है इसका।
अब मैं आपसे इसके ही कैमरे से बात कर रहा हूँ, मेरी वीडियो कैसी आ रही है, मेरी आवाज कैसी आ रही है, आपको आइडिया हो रहा होगा। तो आप देखिए मेरे रूम में मैंने अब स्टूडियो लाइट ऑन रखी हुई है, इस कंडीशन में कैसा कैमरा काम कर रहा है आपको समझ में आ रहा होगा। कैमरा वैसे काफी अच्छा लग रहा है मुझे इसका, क्योंकि नॉर्मली मैंने बाकी लैपटॉप में देखा काफी ग्रेन्स आती है, इसमें उतना नहीं है, काफी स्मूथ लग रही है स्क्रीन बाकी के मुकाबले, तो एक अच्छा कैमरा लग रहा है मुझे इसका। तो ये तो इसका कैमरा टेस्टिंग, चलिए आगे बढ़ते हैं।
अब बात करते हैं सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो होती है स्क्रीन। तो अगर आप देखोगे तो इसकी स्क्रीन आपको ऐसे समझ में आ गई होगी, काफी बड़ी स्क्रीन है। इस पे जो आपको स्क्रीन मिलती है ये 17.3 इंच की फुल एचडी स्क्रीन और स्क्रीन उन्होंने काफी अच्छी बनाई है। बेजल्स बहुत कम है इसलिए काफी कॉम्पैक्ट सी लगती है ये। ये फुल एचडी स्क्रीन और ये आईपीएस स्क्रीन है।
और सबसे बड़ी बात है कि ये 144 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट भी सपोर्ट करती है।
और ये जो मैक्स ब्राइटनेस सपोर्ट करती है, मैंने अपनी टेस्टिंग में जब देखा तो ये 300 निट्स की ब्राइटनेस सपोर्ट कर रही थी, जो कि बहुत बढ़िया बात है। हालांकि इसकी जो कलर गैमेट की वैल्यू है वो है 45% एनटीएससी, जो कि 60 टू 62% एसआरजीबी के बराबर होती है। अब आपको इस प्राइस में ऐसी ही स्क्रीन मिलने वाली है, लेकिन इतनी भी खराब नहीं है स्क्रीन। व्यूइंग एंगल्स बहुत बढ़िया है, आप साइड से भी देखोगे तो नेगेटिव नहीं होती है, बहुत अच्छी क्वालिटी मिलती है। तो स्पेशली आप मूवीज वगैरह देखोगे, वीडियो एडिटिंग वगैरह करोगे तो आपको बहुत मजा आने वाला है, gaming करोगे तो आपको बहुत मजा आने वाला है। बात करते हैं अगर बैटरी की, तो ये बड़ी स्क्रीन वाला लैपटॉप है और आप समझ सकते हो कि इसका प्रोसेसर भी काफी पावर वाला प्रोसेसर है और इस पे ग्राफिक्स कार्ड भी है जो अलग से पावर यूज करने वाला है। ऑब्वियसली ये सब लैपटॉप्स में बैटरी डिपार्टमेंट में उतना अच्छा एक्सपेक्टेशंस नहीं रखनी चाहिए। हालांकि एमएसआई ने फिर भी काफी अच्छी कोशिश की है, उन्होंने इस पे 51 वाट आवर की बैटरी दी है ताकि कॉम्पैक्ट रहे। और मैंने जो चीज नोटिस की है कि इसका जो बैटरी बैकअप है ये काफी अनस्टेबल था। अनस्टेबल इन द सेंस कि इसका जो प्रोसेसर है ये काफी फ्लक्चुएट करता है पावर को, मीन्स कभी बहुत ज्यादा लेता है कभी कम भी हो जाता है, मीन्स स्टेबल नहीं था। जैसे कि मैंने एएमडी के Ryzen 5 4600H में देखा था, वो काफी स्टेबल प्रोसेसर था। वो अगर मान लीजिए आप वीडियोस देख रहे हो 4K तो नौ से दस वॉट में आके स्टेबल हो जाता है आपका सिस्टम। इसमें ऐसा नहीं था, ये कभी दस वॉट, कभी बारह वॉट, कभी बीस वॉट, कभी पच्चीस वॉट, काफी फ्लक्चुएट कर रहा था। इस कारण से मैं देखा कि इसका बैटरी परफॉर्मेंस उतना अच्छा नहीं है। अगर आप इस पे मूवी वगैरह देखते हो, फोर के मूवी, तो आपको अराउंड चार घंटे का बैकअप मिलने वाला है, उससे ज्यादा आपको नहीं मिलेगा।
Mysterio is the truth.
Full load देते हो अगर इसे आप हंड्रेड परसेंट सीपीयू और जीपीयू यूज कर रहे हो, उस केस में मैंने देखा कि इसका जो डिस्चार्ज रेट था बैटरी का वो 60 वॉट्स तक पहुंच जा रहा था। 51 वॉट की बैटरी है, 60 वॉट में डिस्चार्ज होगी, that means आप समझ सकते हो कि फुल लोड में ये 40 से 45 मिनट्स ही चलने वाला है। अगर आपको लॉन्ग आवर्स यूज करना है लैपटॉप तो आप सोच रहे होंगे कि आप कुछ ऑफिस वाला काम करते हो तो भी आपको इस पर बैकअप अच्छा नहीं मिलेगा। मैंने इस पर अपना ऑफिस का काम करके देखा था तो मैं देखा कि ये मुझे अराउंड साढ़े चार से पांच घंटे का ही बैकअप दे पा रहा था। सबसे बड़ी बात यह है कि इसका जो आइडल पावर ड्रॉ है वो भी बहुत ज्यादा था। अगर मैं अभी कुछ नहीं कर रहा हूँ, देखिए इस केस में भी ये 10 से 12 वॉट का पावर यूज कर रहा है, इस कारण से इसका बैटरी परफॉर्मेंस थोड़ा अच्छा नहीं है। तो अगर आप इसे लेते हो तो आपको मोस्टली इसको चार्जर पे ही यूज करना पड़ेगा। इस पे इनको एटलीस्ट 70 वॉट आवर की बैटरी देनी चाहिए थी। अब बात करें चार्जिंग की, तो आपको इसके साथ डेढ़ सौ वॉट का चार्जर मिलता है जो इसे चार्ज करने में अराउंड दो घंटे दस मिनट के आसपास लगा देता है। बहुत हाई स्पीड चार्जिंग नहीं है, बीस से पच्चीस वॉट के आसपास ये चार्ज होता है स्पीड में, तो मैंने देखा इतना टाइम लग जाता है। बात करते हैं स्पीकर्स की, तो एमएसआई ने इस पे डुअल स्पीकर्स दिए हैं और मैंने चीज नोटिस की है कि एमएसआई के स्पीकर्स काफी लाउड होते हैं in comparison to other companies. सबसे बड़ी बात है कि आपको नाइमिक की ऑडियो कस्टमाइजेशन सॉफ्टवेयर का सपोर्ट देता है, इससे आपको काफी अच्छे अच्छे फीचर्स मिलते हैं, आप काफी अच्छी बूस्ट कर पाते हो ऑडियो को।
Get me out of now to where we started out. Get me out of now to where we started out.
Plus आपको इस पे ऑडियो शेयरिंग का भी ऑप्शन मिलता है, मीन्स आप किसी भी दो ईयरफोन्स को या फिर दो ऑडियो डिवाइसेस को शेयर कर सकते हो, तो जो कंटेंट इस पे प्ले हो रहा है एक साथ दोनों डिवाइसेस पे प्ले होगा, वो बहुत अच्छा फीचर है। आपके पास अगर दो ब्लूटूथ ईयरफोन्स है, दोनों कनेक्ट कर लो इसके साथ और आप दो लोग मिलकर आराम से सेम मूवी या सेम कंटेंट देख सकते हो। बात करते हैं वाईफाई की, तो इस पे आपको मिलता है वाईफाई सिक्स, तो ये चीज अच्छी है, आपको वाईफाई सिक्स दे रही है कंपनी। और इस पे आपको इंटेल का A X two zero one WiFi chipset मिलता है जो आपको साथ साथ ब्लूटूथ फाइव पॉइंट वन का भी सपोर्ट देता है। मैंने देखा वाईफाई इसका अच्छा स्टेबल है, काफी अच्छा काम करता है, ब्लूटूथ भी काफी अच्छा काम करता है। सब कुछ तो हो गया, मेन बात आती है परफॉर्मेंस की। तो मैंने इसको टेस्ट किया, मैंने कुछ बेंचमार्क रन किया यूजिंग पास मार्क, तो मैंने देखा कि जब ये सिंगल चैनल पे था, मीन्स जब मैंने इसकी रैम अपग्रेड नहीं की थी, इसकी एट जीबी स्टिक लगी हुई थी, उस केस में इसको सीपीयू स्कोर मिलता था 12370 और टू डी स्कोर मिलता था 272, थ्री डी स्कोर मिलता था 7036 और मेमोरी स्कोर मिलता है 2320। ये था जब आप इसे सिंगल चैनल मोड पे यूज कर रहे हो। जब आप इस पे रैम अपग्रेड करते हो, डुअल चैनल पे यूज करते हो, उस केस में काफी परफॉर्मेंस बूस्ट मिलता है। सीपीयू स्कोर हो जाता है 13378, टू डी स्कोर हो जाता है 442, थ्री डी स्कोर हो जाता है 9053 और मेमोरी स्कोर हो जाता है 3478। तो आप देख रहे होंगे कि जो परफॉर्मेंस है इसका बहुत बढ़िया है। ये इवन की इंटेल के अपने इलेवेंथ जनरेशन प्रोसेसर जो कि 11300H है उसको भी कम्पीट करता है। राइजन 5 4600H से थोड़ा सा ही नीचे है, बट ऐसे मैंने जो चीज एक और नोटिस की है, आप इसका ग्राफिक्स परफॉर्मेंस देखोगे three D score 9000 point जो इसको मिल रहा है, आप देख रहे होंगे अच्छे अच्छे भी कॉम्पिटिटर्स को ये पीछे छोड़ दे रहा है सेम ग्राफिक्स कार्ड के साथ। तो ये जो प्रोसेसर है काफी अच्छा प्रोसेसर है, मीन्स आपको वीडियो एडिटिंग, gaming, किसी भी तरह का कोई भी काम करने में कोई भी कंप्लेंट्स नहीं मिलने वाली। बात करते हैं gaming की, तो मैंने इस पर GTA 5 प्ले किया था टोटल हाई सेटिंग्स में, मीन जहां हाई है जहां अल्ट्रा है सब कुछ मैक्स कर दिया था। उस केस में मैं देख रहा था ये अराउंड 30 प्लस एफपीएस प्रोवाइड कर रहा था।
The way or suffer the consequence. Get in their faces! Get down! Blame the pricks who called you out here!
अगर आप रेड डेड रिडेम्पशन गेम खेलते हो उस पर मैंने सब कुछ मैक्स आउट कर दिया था, सब कुछ अल्ट्रा कर दिया था फुल एचडी पे। उस पर मैंने देखा कि इसको मिलता है अगेन 30 प्लस एफपीएस जो कि खराब नहीं है। तो gaming परफॉर्मेंस बहुत मस्त इस लैपटॉप का, एमएसआई ने बहुत बढ़िया काम किया, इसको अच्छा खासा बूस्ट प्रोवाइड किया है इन्होंने। अब बात आ जाती है कि परफॉर्मेंस तो बहुत अच्छा बनाया है, बट इसका थर्मल्स कैसा है। तो थर्मल्स के मामले में एमएसआई बहुत बढ़िया है। इस पे इन्होंने कूलर बूस्ट 5 दिया है, जो कि आप मैनुअली भी ऑन कर सकते हो और आप कस्टमाइज भी कर सकते हो कि आप ऑटोमेटिक ये चीज चेंज कर सको। मीन्स इस पे gaming मोड है, आपको जो गेम प्ले करना है, आपको जो भी एप्लीकेशन चलाना है उस पर ऐड कर दो। जब भी आप एप्लीकेशन या गेम चलाओगे तो ऑटोमेटिक इस पे हाई परफॉर्मेंस मोड में आ जाएगा और ऑटोमेटिक इसका जो कूलर बूस्ट मोड है, मीन्स इसके फैंस जो फुल स्पीड में चलने लग जाएंगे। इनके फैंस की फुल स्पीड में देखिए 6000 प्लस आरपीएम चल जाती है और ये बहुत अच्छा काम करता है। मीन्स मैंने जो चीज नोटिस की है, इवन हाई लोड में भी ये 95 से 96 डिग्री तक ही जा रहा था। हालांकि बूस्ट मोड में थोड़ा बहुत आपको इस पे थ्रॉटलिंग दिखेगी थोड़ी बहुत, बट काफी कंट्रोल कर लेता है ये इसकी हीटिंग को। एमएसआई ने एक अच्छी चीज ये की है, दोनों साइड इन्होंने फैंस दिए हैं और इन्होंने हीट पाइप शेयर नहीं किए हैं। मीन्स सीपीयू का हीट पाइप और फैन अलग है, जीपीयू का हीट पाइप और फैन अलग है। और आप बात करोगे थर्मल्स की अगर, तो नीचे की जगह आप देखोगे इसके बेस में तो देखिए कितना सारा ओपन इन्होंने बेंच रखा हुआ है। That means ये हर जगह से कूल एयर इन कर पाता है, क्योंकि यहाँ से एयर सक होती है। और इन्होंने जो हीट वेंट्स दिए हैं जो आउट करते हैं हीट को, लेफ्ट और राइट दोनों तरफ दिए हुए हैं और बेस और टॉप के बीच में जो स्पेस है यहाँ दो जगह दिए हुए हैं। चार जगह से हीट बाहर आती है, इसलिए काफी अच्छा ये कूल करता है, बहुत बढ़िया काम करता है। बात करते हैं आपको साथ में सॉफ्टवेयर क्या मिलता है, तो आपको इसके साथ विंडोज 10 होम सिंगल लैंग्वेज मिलता है जो कि विंडोज 11 पे अपग्रेडेबल है, और आपको ऑफिस होम एंड स्टूडेंट 2019 एडिशन भी फ्री मिलता है। तो एक मुझे जो इसका सबसे खराब कौन ये लगा कि एक स्क्रू के ऊपर उन्होंने फैक्ट्री सील स्टिकर लगा के दिया है। हालांकि ये अपग्रेडेबल लैपटॉप है, मीन्स आपको एक साटा पोर्ट फ्री मिलता है, आपको रैम स्लॉट एक फ्री मिलती है, तो नॉर्मल सा एक gaming laptop अगर दिया है कंपनी ने तो ऑब्वियसली बात है एक गेमर है वो चाहेगा कि मैं अपग्रेड कर लूं। इसको अपग्रेड करने के लिए आपको इसके सर्विस सेंटर जाना पड़ेगा और वहां आपको थ्री हंड्रेड फिफ्टी रुपीज चार्ज करते हैं वो सिर्फ रैम अपग्रेड करने के लिए। मीन्स आप घर पे बैठ के ये चीज नहीं कर सकते हो, क्योंकि वो आपको क्या बोलते हैं कि अगर आप घर पे करते हो तो आपकी वारंटी वॉइड हो जाएगी। तो ये कहीं ना कहीं एक खराब चीज चल रही है एमएसआई की तरफ से। एमएसआई को चाहिए कि इस चीज पे ध्यान दे, क्योंकि आसूस, एचपी, लेनोवो जैसी कंपनीज घर पे ही ऑप्शन देती है, बंदा खुद चेंज कर सकता है रैम को, हार्ड डिस्क को, एसएसडी को। अब जैसे मैं जहाँ रहता हूँ, मेरी यहाँ से इसका सर्विस सेंटर 50 किलोमीटर दूर है, तो मैं इतनी दूर छोड़ने जाऊंगा रैम अपग्रेड करने के लिए, तो ये एक गलत चीज थी जो मुझे लगी। ऐसे इस पे और एक बहुत अच्छी चीज ये है कि आपको 2 साल की वारंटी दे रहा है, मीन्स 2 साल तक कुछ भी होता है बैटरी और अडेप्टर को छोड़ के तो फ्री ऑफ कॉस्ट आपका चेंज हो जाएगा। तो ये चीज बहुत अच्छी है। अगर बात करें रिकमेंडेशन की, मेरी तरफ से ये रिकमेंडेड लैपटॉप है, बहुत बढ़िया लैपटॉप है, परफॉर्मेंस और सब कुछ अच्छा है इस पे। बस बैटरी डिपार्टमेंट में एमएसआई को थोड़ा अच्छा काम करना चाहिए था। ऐसे एक ऑलराउंडर लैपटॉप है, कंटेंट क्रिएटर्स के लिए, गेमर्स के लिए, सबके लिए अच्छा लैपटॉप है और बड़ी स्क्रीन भी है, तो आप आराम से इस पे हर तरह का काम कर सकते हो, बहुत मजा आने वाला है। तो ये बहुत अच्छा लैपटॉप है, रिकमेंडेड लैपटॉप है। तो ये था मेरा रिव्यू इस एमएसआई के gaming laptop का। होप आपको आइडिया हो गया होगा कि लैपटॉप कैसा है। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो प्लीज लाइक करें, शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, कि मैं इस तरह वीडियोस लाते रहता हूँ। Thank you friends, bye bye.